तो यूपी में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगी। कांग्रेस को 17 सीटें मिली हैं। इसमें अमेठी, रायबरेली, प्रयागराज, वाराणसी भी शामिल है। सीट शेयरिंग के बाद दोनों दलों के बीच जीत की हुंकार भरी गई। अब BJP को लगता है कि ये चुनावी साथ है।
डिप्टी सीएम ने aaj tak से खास बातचीत में कहा कि समाजवादी पार्टी समाप्ति पार्टी है और कांग्रेस एक भी सीट बचा ले तो बहुत बड़ी बात होगी।
हमारे साथ केशव मौर्य हैं, डिप्टी सीएम, हम सीधा उनसे बात करते हैं। सर, स्वागत है aaj tak पर आपका।
बहुत धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल तो यही है सर कि ये कल डील तय हो गई, सत्रह सीट कांग्रेस को दे दी अखिलेश यादव ने और तिरसठ सीटों पर वो और उनके साथ जो और लोग होंगे लड़ेंगे।
देखिए, 2017 के विधानसभा चुनाव के समय जब सपा का और कांग्रेस का थोड़ा बहुत उत्तर प्रदेश के अंदर वजूद था, उस समय इन्होंने गठबंधन किया था। उस समय कहा था दो लड़कों की जोड़ी, लेकिन अब ये लड़के नहीं, पहले तो ये अपनी गलतफहमी वो लोग भी निकालें। अब ये दोनों जब 50 को पार करें या 50 के आसपास पहुंच जाएं और फिर उनको लड़के कहना, माने ये युवाओं का अनादर है। मेरा अपना मानना है कि सपा और कांग्रेस का गठबंधन कहीं मतलब एक भी किसी सीट पर मुझे लड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी बूथ से लेकर के लोकसभा तक और पूरे उत्तर प्रदेश में इतनी मजबूत है और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में इतनी तेज लहर है कि यह गठबंधन कहीं टिकेगा नहीं। यह गठबंधन हवा में तैर रहा है, मीडिया में तैर रहा है, बयानों में तैर रहा है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और है। मेरा विश्वास है कि 2019 में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए श्री राहुल गांधी जी को अमेठी सीट गंवानी पड़ी थी। इस बार अमेठी के साथ साथ हम रायबरेली भी कांग्रेस को हराएंगे और सपा का इस बार मान करके चलिए कि वो समाप्तवादी पार्टी बनेगी और यूपी में उनका भी कहीं खाता खुलने वाला नहीं।